परिचय दोस्तों आप जानते हैं कि पतंग कैसे उड़ती है? किसी पेड़ की पत्तियां कैसे हिलती है? क्या तुम कभी कागस की बनी फिरकी के साथ खेले हो? ऐसा कैसे होता है? दोस्तों ये होता है हवा के चलने की वजह से हवा हमारे चारों तरफ मौजूद होती है और हम इसे महसूस कर सकते हैं आओ सीखें हवा की विशेश्ताओं की सूची बनाना हमारे जीवन में हवा और पानी की भूमिका बताना हवा किसी जगह को भर देती है जब हम किसी गुबारे में हवा भर देते हैं तो वह बड़ा हो जाता है इससे साफ जाहिर होता है कि हवा जगह घेरती है हवा में भार भी होता है आप देख सकते हैं कि हवा से भरा गुबारा खाली गुबारे से ज्यादा वजन वाला होता है चीजों को जलाने के लिए हवा की जरूरत होती है कभी कभी हम लकडी या कोईला जलाने के लिए हवा फूखते हैं ऐसा इसलिए है क्यूंकि हवा की मौजूदगी में चीजें ज्यादा तेजी से जलती है हम हवा के बिना जीवित नहीं रह सकते जब हम सांस लेते हैं तो हवा अंदर और बाहर जाती है इससे जाहिर होता है कि हवा के सहरे ही जीवन चलता है पानी जीवन के लिए ज़रूरी है क्या हम बिना पानी पिये जिन्दा रह सकते हैं? क्या मचलियां बिना पानी के जिन्दा रह सकती हैं? नहीं, हम सभी पानी के बिना जिन्दा नहीं रह सकते इसलिए पानी सभी जीवों के लिए जरूरी है पानी हमें कुओं, तालाबों, जर्नों, नदियों, जीलों और समुद्रों में मिलता है पौधों को पानी चाहिए सिर्फ जानवरों को ही नहीं, पौधों को भी जिन्दा रहने के लिए पानी चाहिए, वरना वे सूख चाते हैं जानवरों को पानी चाहिए क्या आप जानते हैं कि जानवरों को भी हमारी तरह प्यास महसूस होती है, बिना पानी के वे भी जिन्दा नहीं रह सकते हमने क्या चर्चा की? हवा हमारे चारों ओर होती है हवा जगह घेरती है हवा में वजन होता है चीजें हवा की मौजूदगी में जलती है पानी हमारे लिए आवश्यक है जीवित रहने के लिए पौधों और जानवरों को पानी चाहिए